हाय व्यूअर्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Gyan coaching में। आज हम बात करेंगे Sum of series, श्रेणियों के योगफल की। यहाँ पर हम आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप की श्रेणियाँ का योगफल करना सिखाएंगे जो आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और इन सबको सीखने के लिए हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक आप बने रहें। आइए देखते हैं। सबसे पहली जो आपकी श्रेणी होगी, सबसे पहली जो आपकी सीरीज होगी वो आपको कुछ ऐसे मिलेगी, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच डैश डैश डैश, वो कहीं तक भी जा सकती है। इस श्रेणी को हम बोलते हैं क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योगफल। इनको हम कैसे निकालते हैं? इन श्रेणियों के लिए आपके लिए एक स्पेशल फॉर्मूला होता है कि one plus two plus three dash dash dash, ये आपका एन तक जा रहा है। और हमसे पूछेगा कि इन सब का योगफल बताओ, सम क्या होगा। तो आपको क्या करना है, इसका फॉर्मूला होता है सम का, sum is equal to N N plus one upon two. आपको इस फॉर्मूले की हेल्प से इसका आंसर आ जाएगा। अब आप पूछोगे ये एन क्या है? एन जो होता है वो सबसे आखिरी की संख्या, जो लास्ट का वर्ड है वो एन होता है। जैसे बात करें इस सीरीज की, one plus two plus three plus four plus five plus dash dash, कहाँ तक ये जा रहा है? ट्वेंटी तक जा रहा है। इसका अगर आपको योगफल निकालना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर इस सीरीज का योगफल हो जाएगा, लास्ट की वैल्यू क्या है आपकी ट्वेंटी है और ये क्या है आपका एन, तो इसका सम होगा आपका एन एन प्लस वन यानी कि ट्वेंटी और twenty plus one upon two. आप इसको सोल्व करोगे तो ये आपका हो जाएगा twenty into twenty one upon two, two से कैंसिल करेंगे टेन हो जाएगा, बराबर दो सौ दस। तो इसका आंसर आ जाएगा आपका दो सौ दस। ये था आपका एक प्रकार क्वेश्चन। अब चलते हैं question number two, type number two पर चलते हैं। यहाँ पर क्या है, क्रमागत संख्याओं के वर्गों का योगफल। क्रमागत संख्याओं के वर्गों का योगफल यानी कि जो संख्याएं एक से शुरू होंगी और वो लगातार चलती जाएंगी और साथ में उनका वर्ग भी हो रहा होगा, उन संख्याओं के योगफल को आप कैसे निकालोगे। तो इसके लिए आपका जो फॉर्मूला होता है क्रमागत संख्याओं के वर्गों का योगफल, इसके लिए आपका सूत्र ये लगता है, जैसे आपका एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का square plus dash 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 N का स्क्वायर, ये आपका ऐसे चलेगा एन तक का। और अगर इनको आपको इनका सम निकालना होगा तो इसके लिए आपका फॉर्मूला आप यूज करोगे sum is equal to N N plus one two N plus one upon six. आपको दोस्तों ये फॉर्मूला याद रखना होगा और ये अगर ये फॉर्मूला आपका याद है तो ये वन से लेकर एन तक, वन से लेकर एन तक की सभी क्रमागत संख्याओं के वर्गों का योगफल आप इससे आसानी से निकाल पाओगे। जैसे आपके उदाहरण के तौर पर आपके सामने क्वेश्चन हम देखते हैं, वन का स्क्वायर प्लस टू का square plus three dash dash dash, ये कहाँ तक आपका गया है, ट्वेंटी के स्क्वायर तक। अब हम इसको सोल्व करते हैं। यहाँ पर लास्ट की संख्या क्या आपका ट्वेंटी है, जो कि एन, एन है, यहाँ पर क्या है ये एन। तो हम इसका अगर योगफल निकालें तो दोस्तों इसका योगफल होगा आपका क्या होगा, एन, एन की जगह क्या है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी, ट्वेंटी प्लस वन और twenty into two plus one upon six. आपने क्या किया, इस फॉर्मूले के अंदर ये वैल्यू रख दी। अब इसको आप सोल्व करोगे तो ये आपका दो दस आम बीस, दो तिया छः, तो दस इंटू बीस और एक कितना हो गया, इक्कीस इंटू बीस दूनी चालीस और एक इकतालीस अपॉन थ्री, तीन से सत इक्कीस को काट देंगे सात बार, तो ये आपका हो जाएगा दस गुणा सात गुणा इकतालीस। अब आप इसको सोल्व करोगे तो ये आपका हो जाएगा सात एकम सात, सात चौक अट्ठाईस, दो सौ सतासी गुणा दस बराबर अट्ठाईस सौ सत्तर। इस तरीके से आप दोस्तों जितनी भी आपकी क्रमागत एक से शुरू होंगी और जहां तक भी वो संख्या जा रही हो उन सब के वर्गों का योगफल आप आसानी से निकाल सकते हो। अब चलते हैं question number three, type number three पर। तीसरी सीरीज आपको कैसे मिलेगी? क्रमागत संख्याओं के घनों का योगफल, क्रमागत संख्याओं के घनों का योगफल जो आपका वन से तो शुरू हो रहा होगा और क्रमागत चलता जाएगा, कहीं तक भी वो चले, उन संख्याओं का योगफल आप कैसे निकालोगे? तो आइए दोस्तों उसके लिए भी आपके लिए देखते हैं। तो यहाँ पर इसके लिए आपका एक फॉर्मूला होगा, क्या ये आपका है, अगर संख्याएं वन से शुरू हो रही हैं और उनका क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब और ऐसे चलते चलते ये एन के क्यूब तक जा रही हैं, इनका फॉर्मूला आपका होता है, अगर इनका आपको सम निकालना है तो इनका सम होता है आपका एन, जो आखिरी संख्या एन और उससे एक अगली n plus one upon two और इस पूरे का होल स्क्वायर। ऐसे आप आसानी से निकाल सकते हो क्रमागत संख्याओं के वर्गों का योगफल। आइए देखते हैं क्वेश्चन आपके सामने, जैसे क्वेश्चन दिया गया है वन का क्यूब प्लस टू का क्यूब प्लस थ्री का प्लस फोर का cube plus dash dash twenty का क्यूब। अगर आप यहाँ पर निकालो तो आप देखिए यहाँ पर तो ये एन था और यहाँ पर एन की जगह कितना है, ट्वेंटी है। तो अगर आप इसको सोल्व करोगे तो इसको सोल्व करने के लिए आपको क्या करना होगा, ट्वेंटी, एन की जगह क्या रखोगे आप यहाँ पर, ट्वेंटी रखोगे, ट्वेंटी और twenty plus one upon two और इस पूरे का क्या करना है आपको, होल स्क्वायर। अब इसको सोल्व करते हैं तो ये आपका हो जाएगा twenty into twenty one upon two का होल स्क्वायर। अब टू से ट्वेंटी कैंसिल करेंगे टेन टाइम, ये होगा आपका ट्वेंटी वन और टेन, इक्कीस और दस की गुणा करेंगे तो आपको मिल जाएगा दो सौ दस और इसका होल स्क्वायर। जब हम इसका स्क्वायर निकालेंगे तो आपको पता है इक्कीस का वर्ग क्या होता है, अगर नहीं पता तो इक्कीस गुणा इक्कीस कर लीजिए, और अगर पता है तो इसका वर्ग होता है चार सौ इकतालीस, और क्योंकि यहाँ पर जीरो है तो आपका दो बार जीरो लग जाएगा, ये आपका हो जाएगा चार चार एक डबल जीरो, ये आपका आंसर हो जाएगा।